हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में सिंधु घाटी सभ्यता का इतिहास एवं सिंधु घाटी सभ्यता के विस्तार के बारे में पढ़ेंगे। तो सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने अब तक क्या क्या पढ़ लिया इसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमने सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल विभाजन है और सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर हैं, सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों की जो नगर निर्माण योजना है, इन सब के बारे में पढ़ लिया है। हमने सिंधु घाटी सभ्यता जो हम बताते हैं कि भाई आद्य ऐतिहासिक काल से लिया तो आद्य ऐतिहासिक काल के बारे में हमने पढ़ लिया है। तो आज हम इस वीडियो में इस सभ्यता के विस्तार के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता का समय है वह 2500 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व माना गया है। ठीक है ना? तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो समय है वो हम कोई फिक्स नहीं बता सकते। कई विद्वानों ने अलग अलग मत सिंधु घाटी सभ्यता के समय को लेकर दिए हैं। तो जो सबसे सही मत या फिर जो ज़्यादा मान्य मत है वह है पच्चीस सौ ईसा पूर्व से पंद्रह सौ ईसा पूर्व बताया गया है, यह अनुमान के आधार पर तय किया गया है। तो सिंधु घाटी सभ्यता विश्व की प्राचीन नदी घाटी सभ्यताओं में से एक प्रमुख सभ्यता थी। यह सभ्यता सिंधु सरस्वती हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जानी जाती है तथा सिंधु घाटी सभ्यता यह आद्य ऐतिहासिक कालीन होने के कारण इसे आद्य ऐतिहासिक सभ्यता भी कहा जाता है। आद्य ऐतिहासिक काल कौन सा काल था? जिसमें पुरातात्विक और लिखित साक्ष्य मिले हैं, लेकिन लिखित साक्ष्यों को पढ़ा नहीं गया। ठीक है ना? तो कुछ समय पहले ये माना जाता है, माना जाता था कि यह सभ्यता 5500 साल पुरानी है, लेकिन हाल ही में आईआईटी के वैज्ञानिकों द्वारा यह प्रमाणित किया गया है कि यह सभ्यता 8000 वर्ष पुरानी है। इस सभ्यता का विकास सिंधु और घग्गर अर्थात हकड़ा, जो प्राचीन नाम क्या है इसका? सरस्वती। तो जो प्राचीन जो सिंधु घाटी सभ्यता है यह है घग्गर सिंधु अर्थात घग्गर, जिसको हकड़ा या प्राचीन सरस्वती के नाम से भी जाना जाता है, के किनारे इस सभ्यता का विकास हुआ था। इस सभ्यता का उदय सिंधु नदी की घाटी में होने के कारण इसे सिंधु सभ्यता तथा विकसित केंद्र हड़प्पा के नाम पर हड़प्पा सभ्यता कहा जाता है। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता की खोज। तो सिंधु सभ्यता को हड़प्पा संस्कृति भी कहा जाता है। पुरातत्वविद संस्कृत शब्द का प्रयोग पुरा पुरा वस्तुओं के ऐसे समूह के लिए करते हैं जो एक विशेष शैली के होते हैं।
और एक साथ एक विशेष स्थान तथा समय से संबद्ध पाए जाते हैं। हड़प्पा सभ्यता के संदर्भ में इन विशिष्ट पुरावस्तुओं में मुहरें, मन के बाट, पत्थर के फलक और पकी हुई ईंटें सम्मिलित हैं। ये सभी वस्तुएँ अफगानिस्तान, जम्मू, बलूचिस्तान तथा गुजरात जैसे क्षेत्रों से मिली हैं। इस सभ्यता का नामकरण हड़प्पा नामक स्थान जहाँ यह संस्कृति पहली बार खोजी गई थी के नाम पर किया गया है। अर्थात जो हड़प्पा नामक जो स्थान है वहाँ से सिंधु घाटी सभ्यता का सर्वप्रथम प्रमाण मिला, इसलिए इस सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। इसका काल निर्धारण 2500 से 1500 ईसा पूर्व के बीच किया गया है। इस क्षेत्र में इस सभ्यता से पहले और बाद में भी संस्कृतियां अस्तित्व में आई थी, जिन्हें आरंभिक तथा परवर्ती हड़प्पा कहा जाता है। इन संस्कृतियों से हड़प्पा सभ्यता को अलग करने के लिए इसे विकसित हड़प्पा संस्कृति भी कहा जाता है। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसे पहले की और बाद की भी मिली है सभ्यताएँ, लेकिन जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसको विकसित हड़प्पा संस्कृति भी कहा गया है। हड़प्पा मौन्टगुमरी जिले में रावी नदी के किनारे पाकिस्तान में स्थित है। हड़प्पा नामक जो स्थल है वह है रावी नदी के तट पर स्थित है। सिंधु सभ्यता की खोज का श्रेय दयाराम साहनी को जाता है, जिन्होंने भारतीय पुरातत्व विभाग के महानिदेशक सर जॉन मार्शल के नेतृत्व में 1921 ईस्वी में हड़प्पा नामक स्थान की खुदाई करवाई। इस इस स्थल में सबसे पहले उत्खनन का कार्य 1927 ईस्वी में हुआ था। अब देखिएगा, ये तो हमने सिंधु घाटी सभ्यता का इतिहास थोड़ा सा जाना है यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में, जो सिंधु घाटी सभ्यता की किसने खोज करी, सिंधु घाटी सभ्यता का पता हमें किन किन पुरातात्विक स्रोतों से मिलते हैं, इन सब के बारे में यहाँ पर हमने पढ़ा। अभी हम पढ़ते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार। तो यह सभ्यता, यह सभ्यता एक तो यह सभ्यता त्रिकोणीय सभ्यता है और यह सभ्यता बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। हड़प्पा सभ्यता भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता है, ठीक है ना। तो भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता है सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता। विद्वान रंगनाथ नाथराव के अनुसार हड़प्पा स्थल उत्तर दक्षिण में 1400 किलोमीटर तथा पूर्व पश्चिम में 1600 किलोमीटर तक फैली हुई है। अब तक इस स्थल के अर्थात इस सभ्यता के अवशेष पाकिस्तान और भारत के पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर के भागों में पाए जा चुके हैं। इस सभ्यता का फैलाव उत्तर में जम्मू के मांदा से लेकर दक्षिण में नर्मदा के मुहाने भगतराव तक और पश्चिम में मकरान समुद्र तट पर सुतका गेंडोर से लेकर पूर्व में पश्चिम उत्तर प्रदेश में पूर्व में पश्चिम उत्तर प्रदेश में मेरठ तक है।
इस सभ्यता का सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल सुतका गेंडोर, पूर्वी पुरास्थल आलमगीर, उत्तरी पुरास्थल मांडा तथा दक्षिणी पुरास्थल दायमाबाद है। तो कई बार पूछ लेते हैं कि भाई जो सिंधु घाटी सभ्यता है इसका पश्चिमी पुरास्थल कौन सा है, पूर्वी पुरास्थल कौन सा है, तो ये थोड़ा सा यहाँ से ध्यान से पढ़िएगा। अब देखिए उत्तर में मांडा जो कश्मीर में ये चिनाब नदी के तट पर स्थित है और दक्षिण में दैमाबाद जो महाराष्ट्र में गोदावरी नदी के किनारे स्थित है और पूर्व में आलमगीरपुर जो उत्तर प्रदेश में हिंडन नदी के किनारे स्थित है और सुतका गेंडोर बलूचिस्तान में ये दास्क नदी के किनारे स्थित है। अब देखिएगा जो उत्तर दक्षिण में, जो उत्तर और दक्षिण है ये 1400 किलोमीटर है और जो ये पूर्व पश्चिम है ये 1600 किलोमीटर है, ठीक है ना। तो लोथल तथा सुरकोटड़ा जो गुजरात में है, जो सिंधु सभ्यता के बंदरगाह थे। तो सिंधु सभ्यता के दो बंदरगाह हैं जो महत्वपूर्ण हैं, वो हैं लोथल तथा सुरकोटड़ा। स्वतंत्रता के बाद सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक स्थल गुजरात से प्राप्त हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता संपूर्ण भारत में फैली हुई है, केवल भारत में ही नहीं, यह सभ्यता भारत के बाहर भी विस्तृत है। इस सभ्यता के प्रमुख स्थान इस प्रकार है। सिंधु घाटी सभ्यता के स्थान, तो इस सभ्यता के प्रमुख शहर तीन देशों में इस प्रकार से हैं, वो कौन कौन से हैं? हिंदू कुश पर्वतमाला के पार अफगानिस्तान में वो कौन से हैं? सोरतुगई और मुंदीगाक। तो सोरतुगई है, यहाँ से नहरों के प्रमाण मिले हैं। अब देखिएगा भारत में, भारत के विभिन्न राज्यों में सिंधु घाटी सभ्यता के शहर कौन कौन से हैं? अब देखिएगा गुजरात में कौन से हैं? लोथल, सुरकोटड़ा, रंगपुर, रोजदी, मालवड़, दे, देसलपुर, धोलावीरा, प्रभास पाटन और भगतराव। इसी प्रकार से हरियाणा में राजीगढ़ी, भिरदाना, बनावली, कुणाल और मिताथल। तो भिरदाना या इसको भिरडाना भी कह सकते हैं। भिरदाना भारत के उत्तरी राज्य हरियाणा के फतेहाबाद जिले का एक छोटा सा गांव है। यह सिंधु घाटी सभ्यता का खोजा गया अब तक का सबसे प्राचीन नगर है। महाराष्ट्र में दायमाबाद, उत्तर प्रदेश में आलमगीरपुर और अम्बखेड़ी, जम्मू कश्मीर में मांडा, राजस्थान में कालीबंगा, पंजाब में रोपड़, बाडा और संगोल।
तो हमारे इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। और आप लोगों से हमारी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे YouTube channel India old days को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ें ताकि आपको नए नए वीडियो देखने को मिले। और आप हमें Twitter पे फॉलो करें तथा Facebook पे आप हमें लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।